नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Sanjay Kumar. घरेलू इलाज देखिए, हंड्रेड परसेंट सटीक इलाज देखिए मेरी वीडियो।
नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Sanjay Kumar आज आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूँ। अपने चैनल के माध्यम से आपको बताने जा रहा हूँ आयुर्वेदिक उपचार, घरेलू उपाय जो आप घर पर ही करेंगे और आप स्वस्थ रहेंगे। आज की जो वीडियो है, ये वीडियो है दिमाग के लिए। जैसे कि आँखों में जो कोशिकाएँ होती हैं वो सूख जाती हैं और दिमाग की नसें भी सूख जाती हैं। और इसमें क्या होता है, किसी की तो आंखों की भी कोशिकाएं सूख जाती हैं और दिमाग की भी नसें सूख जाती हैं, दिमाग में भी प्रॉब्लम्स होती है, दोनों सिम्टम्स होते हैं। तो ये एक अलग प्रकार की वीडियो बनाने जा रहा हूँ मैं, जो आपको दे रहा हूँ। इसमें मैं आपको लक्षण बताऊंगा, परहेज बताऊंगा, क्या आपको खाना है, क्या पीना है और कैसे इसमें अपने आप को आपको बचाना है। और जो सिम्टम्स होते हैं इसमें बहुत तेज़ी के साथ बदलते हैं, बढ़ जाते हैं सिम्टम्स। लोग इसमें गलत स्टेप ज़्यादा उठा लेते हैं, क्योंकि बहुत लोग इसमें क्या करते हैं, अधिकांश सभी करते हैं, न्यूरो न्यूरोलॉजिस्ट के पास जाते हैं और इंग्लिश दवाइयाँ, मेडिसिन इसमें खाते हैं, या आंखों के किसी डॉक्टर के पास चले जाते हैं तो उसमें ट्रीटमेंट ले लेते हैं, ड्रॉप्स डाल लेते हैं और इंग्लिश दवाई खा लेते हैं और चश्मा लगवा लेते हैं। लेकिन इससे कुछ हल नहीं होता है। जो आंखों के सिम्टम्स होते हैं, जे जो विजन चला जाता है, विजन का जाना, आंखों की जब कोशिकाएं जो नसें होती हैं, जब ये मर जाती हैं, एक तरीके से सूख जाना, और ये जीवित करने में बहुत समय लगता है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। और इसमें जो इंग्लिश ट्रीटमेंट है वो कामयाब नहीं है। दुनिया में कहीं भी चले जाओ, इसका कोई भी ट्रीटमेंट नहीं है इंग्लिश दवाओं में, ना ही होम्योपैथिक में है। सभी वीडियो में बोला हूँ, लेकिन फिर भी लोग मेरे पास आते हैं। कोई पंद्रह दिन की दवाई खा के आता है, कोई दो महीने की, कोई एक साल, कोई दो साल, कोई तीन साल, कोई चार साल। बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो दवाई नहीं खा के आए हुए होते हैं, नहीं तो हर कोई इंग्लिश दवाई मेडिसिन इसमें ले चुका होता है। और इन नसों को जागृत करने में बहुत समय लगता है। और इंग्लिश दवाओं का जो सेवन है ये बहुत हानिकारक है इसमें, क्योंकि नसें इसमें सूख जाती हैं तेज़ी के साथ, चाहे दिमाग की नसें नसें हों या आंखों की नसें हों जो सूख जाती हैं। तो इन नसों का जो सूख जाना होता है, जो मर जाना होता है, उनको जीवित करना समय लगता है बहुत।
और इंग्लिश मेडिसिन से आपको अपने आप को बचाना है। इसके मैं आपको लक्षण बता देता हूं पहले कि इसके लक्षण क्या हैं। जैसे कि आपकी आंखों की कोशिकाएं सूखने के लिए जा रही हैं, इसमें सिम्टम्स बता देता हूं क्या आते हैं। शुरू में आपको अंधेरा अंधेरा सा लगेगा एक साइड से, जैसे कोई छाया सी, या आंखों से पानी आना, आंखें लाल रहना, आंखों में दर्द रहना, यहाँ पर दर्द रहना पट्टों में, और फिर यहाँ से दिमाग, ये यहाँ से फिर आपका ये दिमाग तक दर्द जाना। और इसमें क्या करते हैं, एकदम लोग मेडिसिन ले लेते हैं, या किसी न्यूरोलॉजिस्ट के पास जाएंगे, या किसी आंखों की दवाई ड्रॉप्स डालेंगे, किसी आंखों के डॉक्टर के पास जाएंगे और मेडिसिन ले लेंगे, या चश्मा लगवा लेंगे। फिर इसमें विज़न जाना जो शुरू होता है, विज़न जाना जो शुरू होता है तो लोग अधिकांश इसमें चश्मा लगवाने की कोशिश कर लेते हैं, वो लगवा लेते हैं, लेकिन उससे होता कुछ नहीं है। और ये जैसे आप इंग्लिश दवाई इसमें खाते हैं, ये तेज़ी के साथ जो है आपकी नसें जो हैं सूखना शुरू हो जाती हैं। बहुतों की तो ऐसा होता है कि एक महीने में ही सूख जाती हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं उनकी इम्यूनिटी पावर या नसें कमज़ोर हैं तो उनकी तेज़ी के साथ नसें सूखती हैं और प्रॉब्लम्स एकदम बढ़ जाती है। दिमाग के सिम्टम्स ऐसे आ जाते हैं कि जैसे कि नसें सूखी हुई हैं और आपका क्या है कि याददाश्त में प्रॉब्लम, दर्द चलना, भूलने की समस्या बहुत तेज़ी के साथ बढ़ती है। कोई चीज़ रखी आपको या आपने याद करने की कोशिश की, आपको याद नहीं आ रही है, काफ़ी समय बाद आपको याद आया, अरे हाँ ये यहाँ रखा था। या किसी चीज़ को फोकस करना वो आप नहीं कर पाएंगे, कंसंट्रेट करना या को, या कोई आप कोई काम करने की कोशिश कर रहे हैं वो भी नहीं कर पाएंगे। हाथ पैर कहीं भी सिम्टम्स आ सकते हैं, गले में सिम्टम्स आ सकते हैं, आपके बोलने में प्रॉब्लम्स आ सकती है। बहुत तेज़ी के साथ इसमें सिम्टम जो होते हैं ये बदलते हैं और बढ़ते हैं। दवाई लेते लेते आपके सिम्टम्स बढ़ेंगे। जो आप एलोपैथिक दवाई इसमें ले रहे हैं, पूरी ज़िंदगी लोग दवाई खाते हैं, अलग अलग बीमारी है दिमाग की, बहुत बीमारियां हैं और ये कभी भी सिम्टम ठीक नहीं होते। पूरी ज़िंदगी लोग दवाई खा के मेरे पास आते हैं।
तो इसमें मैंने आपको लक्षण बता दिए कि क्या क्या किस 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 तरीके से ये सिम्टम्स आते हैं। दिमाग की नसें सूखने में इसमें आपका याददाश्त में प्रॉब्लम आएगा, या आपका आ, कोई भी चीज़ आप फोकस करेंगे उसको नहीं कर पाएंगे, दर्द रहेगा चौबीस घंटे, और आपको लगेगा कि अंदर से रूखा सूखा सा कुछ आपका ब्लड आपका चलेगा तो आपको पेन होगा, क्योंकि जब नसें सूख जाती हैं तो ब्लड जो है पास नहीं होता है। जब जब आपको ऐसा लगेगा कि ब्लड पास होएगा तो आपको लगेगा कुछ चल रहा है, लेकिन वो ब्लड चल रहा होता है और वो पास नहीं होता, तो आपके पेन होगा। वहाँ पे आपको झटका भी लग सकता है माइंड में। जैसे आप रात्रि में सो रहे हैं, आपको आप झटके से भी उठ सकते हैं, आपको झटका लगेगा दिमाग में, तो ये भी सिम्टम्स इसमें आते हैं। अब मैंने आपको लक्षण बता दिए हैं, अब आप, मैं आपको इसमें बताने जा रहा हूँ खान पीन, परहेज और खान पीन। चावल, खटाई, अंडा, नॉनवेज, शराब, गुटखा, कोई भी किसी प्रकार का स्मोकिंग या कोई भी नशा आप इसमें नहीं कर सकते। जितना आप दूर रहेंगे उतना आप बचे रहेंगे। खाने में कोई भी एक्सपायरी की जिस पर लिखी हुई है वो नहीं खानी। घर के मसाले एक्सपायरी लिखा हुआ है वो यूज़ नहीं करने आपको। ताज़े लाओ अपना पीसो, क्योंकि उसमें केमिकल लगा होता है। चीनी का प्रयोग निषेध है, चीनी ना खाएं। इसकी जगह आप देसी खांड या धागे वाली मिश्री आती है उसको आप यूज़ कर सकते हैं। और कोई भी कोल्ड ड्रिंक्स, मेरे पास मरीज आते हैं, बोलते हैं जी हम तो कोल्ड ड्रिंक्स पी के आए हैं, गर्मी थी। कोल्ड ड्रिंक्स नहीं पीनी है आपको, गुनगुना पानी पीना है। या आपके पास बोतल रखी हुई है, आपके पास सफ़र में है और वो बोतल गुनगुनी है, उसे ही पीजिए। तीन चार घंटे का पानी रखा हुआ पीजिए गर्मी में, और सर्दी में गुनगुना पानी पीजिए। और गर्मी में भी गुनगुने पानी से नहाइए, स्नान कीजिए, ता, ठंडी तासीर उसकी ख़त्म कर दीजिए। जब जब आप ठंडा पानी सर पर डालेंगे तब तब आपके जकड़न, खिंचाव ये सब आपके बनेगा और सिम्टम्स तभी एकदम चेंज होंगे। ठंडा पानी से दूर रहना है, गुनगुना पानी सर पे डालना है, रखा हुआ गर्मी का पानी पीजिए, सर्दियों में गुनगुना पानी पीजिए गर्म करके, जितना गर्म पियेंगे उतना अच्छा है। और फल आपको बता दूं, फल आपको जो फल आते हैं, अगर गर्मी है बाहर फ्रीज से बाहर रखे हुए फल खाएं।
वो गर्म ही होते हैं। सर्दियों में अगर आपको जूस पीना है या फल खाना है, थोड़ा सा गर्म पानी में डाल लो और उनको निकाल के छील के खा लो, उनकी जो ठंडी तासीर है वो ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि फल तो वैसे ही ठंडा होता है सर्दी में। गर्म पानी में डालो, उनको निकालो, तीन चार मिनट डाले रखो, फिर निकालो, उनकी ठंडी तासीर ख़त्म हो जाएगी, तब आप फल खा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और खाने में आपको क्या लेना, ग्रीन सब्जी का सबसे ज़्यादा सेवन करना है आपको। लिक्विड, रोटी कम खाओ, लिक्विड जितना आप लिक्विड खाएंगे उतना आपका ब्लड पतला बनेगा, पतला होगा। जो आपका मोटा ब्लड, गाढ़ा ब्लड हो गया जो थर्टी प्लस से ऊपर हैं, और ब्लड पतला करने के लिए आप ग्रीन सब्जी का सेवन ज़्यादा करें। इसमें मैं आपको बताऊंगा, आठ दस पत्तियां ले लो अलग अलग सब्जियों की। उसमें टमाटर का पत्ता होता है, टमाटर के ऊपर ग्रीन पत्ता होता है, उसको आप तोड़ लीजिए, वो आपका बहुत फ़ायदा करता है इसमें। और आप लीजिए पुदीना और या हरा धनिया। सब्जी वाले के पास अगर आपको एक चीज़ नहीं मिलती, एक चीज़ तो डालनी है, चाहे पुदीना या हरा धनिया, दोनों में से एक आठ दस सब्जी की पत्तियों में एक तो होनी चाहिए, और एक टमाटर का वो पत्ता कहीं भी मिल जाएगा आपको। और उसको ड्रायर कीजिए या पीस लीजिए सिलबट्टे पर, नेचुरल बनेगा, वो ज़्यादा अच्छा है। एक कप दस दस ग्राम आपको लेना है, एक कप आपका पेस्ट बन जाएगा। और एक कप ही आप गर्म तेज पानी डालें, एक दो बार मिक्स करें, ज़्यादा मिलाना नहीं है आपको, ज़्यादा ठंडा नहीं करना, जितना गर्म है उतना ही गर्म पियो, ज़्यादा लाभ करेगा। सुबह खाली पेट, और एक घंटे तक आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है। आपकी जो ये जो सिम्टम्स हैं ये कम होंगे, जो आ रहे हैं वो रुक, वो आएंगे नहीं, आप बचे रहोगे। अप, आप परहेज में ही अपने आप को बचा के रखेंगे। अगर आप खान पीन परहेज अगर आप रखें तो इसी में अपने आप को बहुत बचा लेंगे। इस वीडियो को शेयर करें ताकि लोग अपना परहेज करें, खान पीन पर ध्यान दें, तो इससे आपको ज़्यादा लाभ होगा। और इंग्लिश मेडिसिन का सेवन ना करें। दर्द निवारक टैबलेट बिल्कुल नहीं लेनी। अगर पैर हाथ में दर्द होता है तो दर्द निवारक टैबलेट बिल्कुल नहीं लेनी है। दो सौ एम जी, दो सौ पचास एम जी, पाँच सौ एम जी बिल्कुल नहीं लेनी, हंड्रेड एम जी नहीं लेनी। आपकी नसें एकदम सूखेंगी, चाहे आंखों की कोशिकाएं हों, विजन जा रहा है, चाहे दिमाग की नसें हों, सूखी हुई हों। जैसे ही आप टैबलेट खाएंगे आपकी तेजी के साथ नसें सूखेंगी।
तो अपने आप को यहाँ पर अपने आप को बचाना है और परहेज पर रखना है, खान पीन पर ध्यान देना है। जितना परहेज करेंगे उतना आप बचेंगे, उतनी आपकी परेशानी कम होगी। और हम इसमें जो दवाई देते हैं नो साइड इफेक्ट है। एलोपैथिक में पूरी दुनिया में कहीं इलाज नहीं है। लोग खाते हैं, अपनी ज़िंदगी ख़राब करते हैं, फिर मेरे पास फिर आते हैं। इसमें मेरे पास जो आते हैं लोग दो साल चार साल तक की दवाई खा के आते हैं और उनकी बहुत बुरी हालत हो चुकी होती है। तो यहाँ अपने आप को बचाना है। बहुत से तो ऐसे आते हैं कि हमने पंद्रह दिन खाई है, यहाँ भी अपने आप को अपने आप को बचाएं, ना खाएं। जितना ना जितना आप खाने से बचेंगे उतना आप बचे रहेंगे। व्हाट्सअप नंबर चल रहा है, इसमें आपको डिटेल मिल जाएगी। क्लिनिक पर आ सकते हैं और कोरियर के द्वारा दवाई मंगा सकते हैं आप, और कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। पाँच से छः महीने में नसें जागृत हो जाती हैं और नौ से दस महीने का कोर्स होता है। और इसमें जो सिम्टम्स जो तेज़ी के साथ बढ़ते हैं वो तो बढ़ेंगे नहीं, वो कम होते चले जाएंगे। जो आने वाले हैं वो भी नहीं आएंगे और पूरी लाइफ के लिए है ये। आपको कभी ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स नहीं आएगी। और आप अपने आप को स्वस्थ रखें और इसमें आप अपने आप को जितना परहेज पर रखेंगे आपको ज़्यादा लाभ होगा और आप अपने आप को स्वस्थ रख पाएंगे। और इसी के साथ वीडियो में समाप्त करता हूँ। अब मैं आपसे आज्ञा चाहूँगा। नमस्कार।
नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Sanjay Kumar. लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। और मुझे बहुत खुशी है कि मेरी वीडियो को पसंद किया गया, देश में ही नहीं विदेशों में भी। हमारे घरेलू इलाज, आयुर्वेदिक इलाज आपके लिए 100% सटीक इलाज आपके लिए दोस्तों।